बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Mathematics class 10 unit 7 Introduction to Trigonometry. ठीक है, आज हम इसमें ये टॉपिक कवर करेंगे। Number first one circular system. Circular system क्या है, इसमें वन radian किसके बराबर होगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट हम relation between radian and degree, ठीक है, डिग्री और radian में क्या रिलेशनशिप है। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे conversion of radian to degree. अगर हमें एक एंगल radian में गिवन हो तो इसको डिग्री में किस तरह कन्वर्ट करेंगे, और अगर डिग्री में गिवन हो तो वापस इसको radian में किस तरह कन्वर्ट करेंगे। और लास्ट में Exercise 7.1 से Question No 3 and 4 करेंगे। सो फर्स्ट हम आते हैं Circular System मींस radian की तरफ, ठीक है। इससे पहले video में हम Sexagesimal System पढ़ चुके हैं, जिसको में एंगल को मेजर करने के लिए हम डिग्री, मिनट्स और सेकंड्स यूनिट यूज़ करते हैं, ठीक है। सो, अगर आप लोग वो video नहीं देख चुके तो मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि वो video आप लोग पहले देख लें, ठीक है। वो मैं I card और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ, वहाँ से आप लोग चेक करें, ठीक है। Mathematics के बहुत सारे ब्रांचेस जिसमें आप लोगों का कैलकुलस आता है, तो उसमें हम एंगल को मेजर करने के लिए डिग्री, मिनट्स और सेकंड ये यूनिट यूज़ नहीं करते, बल्कि हम Circular System यूज़ करते हैं और उसमें एंगल को मेजर करने के लिए हम radian यूनिट यूज़ करते हैं। तो radian is the ratio of the length of the arc to the radius of the circle, ठीक है। क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि अगर आप लोगों के पास एक सर्कल हो, ठीक है, और इसमें अगर आप लोग चेक करिए, आप लोगों के पास इनिशियल साइड है, ये आप लोगों का टर्मिनल साइड है। अब इन दोनों के दरमियान जो एंगल बन रहा है, ठीक है, इसको हम लेट से थीटा से डिनोट करते हैं, इन दोनों के दरमियान जो एंगल बन रहा है, ठीक है। और लेट से इसको चलो सेंटर को मैं ओ से डिनोट कर देता हूँ, इस का आप लोगों का ये ए साइड, इसको मैं चलो ए से डिनोट करता हूँ, जबकि सेकंड आप लोगों के पास ये बी आ रहा है, ठीक है। सो ओ ए, ओ ए आप लोगों के पास इसको हम क्या कहते हैं, that is called radius of the circle, ठीक है, इसको हम आर से डिनोट करते हैं, ठीक है, ये आप लोगों के पास आर होगा। इसी तरह ओ बी भी आप लोगों का एग्जैक्टली रेडियस है, ठीक है, जो लेंथ में रेडियस, सारे रेडियस आप लोगों के पास बराबर होते हैं, सो ये भी आप लोगों का आर होगा, ठीक है। अब इन दोनों ओ बी के दरमियान जो लेंथ आ रहे इसको हम आर्क कहते हैं। क्या कहते हैं? Arc of the circle. ये आप लोगों के पास एक्चुअल ये सर्क-, सरकमफ्रेंस का एक पार्ट, एक हिस्सा, ठीक है। और इसको चलो हम एल से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? एल से। सो ये जो measure of angle, measure of angle A O B, ठीक है, जो एंगल आप लोगों के पास बन रहा है ए ओ बी, ये ओ है, ठीक है। सो इसको हमने थीटा से डिनोट किया हुआ है, ठीक है। सो radian में इसको हम मेजर करने के लिए हमने अभी पढ़ा है कि that is what ratio of the length of the arc, length of the arc, arc का लेंथ आप लोगों के पास इसको हमने एल से डिनोट किया हुआ है, जबकि to the radius of the circle, ठीक है, मींस एल बाई आर आप लोगों के पास आ जाएगा, ठीक है। सो ये आप लोगों के पास एक फार्मूला आ रहा है कि जो आप लोगों का थीटा होगा एंगल, इसको अगर आप radian में मेजर करते हैं so that is what, that is the length of the arc, ठीक है, ये length of the arc O B के दरमियान जो ये आर्क आ रहा है इसका लेंथ, इसको हम एल से डिनोट करते हैं, divided by R, R is what, R is the radius of the circle. So ये आप लोगों के पास एक फार्मूला आ रहा है, ठीक है। सो इसी फार्मूले को यूज़ करके आप लोग radian मालूम कर सकते हैं, ठीक है। अब अगर लेट से अगर इस आर्क को हम इस रेडियस के बराबर ले लें, ठीक है, means L is equal to what, L is equal to R, तो फिर आप लोगों का जो थीटा होगा वो होगा एल बाई आर, लेकिन एल is what, L की जगह मैं क्या लिख रहा हूँ, R, so R divided by R which is equal to what, यहाँ से आप लोगों के पास रिजल्ट वन आएगा, मीन्स वन radian, ठीक है। So one radian is an angle subtended at the center by an arc length equal to the radius of the center, ठीक है। अगर हमारे पास ये आर्क जो है, ये ए बी के दरमियान जो लेंथ है, ठीक है, अगर ये इस रेडियस के बराबर हो तो हम कहते हैं कि that will be equal to one radian, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट हम आते हैं relation between the radian and degree, ठीक है। radian और degree में आपस में क्या रिलेशनशिप है, ठीक है। अभी हमने पढ़ा है कि radian में अगर आप एंगल लेते हैं that is theta, ठीक है, that is equal to length of the arc divided by radius of the circle, ठीक है। लेकिन लेट्स से अगर हम इस आर्क, ये आप लोगों के पास आर्क आ रहा था, ठीक है, ये पोर्शन ऑफ the circle. अच्छा, अब अगर इस हम कंप्लीट सर्कल के लिए ये आर्क ले लें, ठीक है, कंप्लीट सर्कल मींस ये आर्क आप लोगों का यहाँ से शुरू होके कंप्लीट एक रोटेशन पे यहाँ पे आ जाए, तो आप लोगों का आर्क क्या हो जाएगा, एल आप लोगों का ये सरकमफ्रेंस हो जाएगा, ठीक है। इसको हम सरकमफ्रेंस कहते हैं, मींस यहाँ से शुरू होके ये पूरा length circumference of the circle. So means theta आप लोगों का radian जो होगा वो होगा सरकमफ्रेंस ऑफ द सर्कल। चलो इसको मैं सी से डिनोट करता हूँ, circumference of the circle divided by radius. लेकिन हम ऑलरेडी पता है प्रीवियस क्लासेस में आप लोग सरकमफ्रेंस पढ़ चुके हैं कि सरकमफ्रेंस मीन्स सी आप लोगों के पास किसके बराबर होगा, circumference is equal to two pi R, ठीक है, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। चलो इसको मैं दोबारा प्रूव करवा रहा हूँ। सो मीन्स हमने पढ़ा था कि pi, pi is what, that is the ratio of circumference divided by diameter of the circle, ठीक है, diameter of the circle. So diameter already आप लोगों को पता है कि टू रेडियस मींस ये अगर आप लोगों का एक रेडियस है तो इसी तरह आप लोगों का ये second. So means diameter is equal to what, C divided by diameter को मैं लिख रहा हूँ आर प्लस आर, ठीक है, डायमीटर आप लोगों के पास टू आर के बराबर है। So means pi is equal to what, that is C divided by two R, means two R. अच्छा, अब हमें चूंकि सी चाहिए, so C is equal to, आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, mean C is equal to two pi R. So ये आप लोगों का सरकमफ्रेंस आ रहा है, ठीक है। सो यहाँ पे अब मैं क्या पुट कर रहा हूँ, सो आप लोगों के पास theta will be equal to sir C की जगह मैं क्या लिख रहा हूँ, two pi R divided by R. Theta आप लोगों के पास क्या हो जाएगा, थीटा आप लोगों के पास हो जाएगा दैट इज टू पाई radian, ठीक है, टू पाई radian. Complete circle के लिए आप लोगों के पास ये हो जाएगा टू पाई radian. लेकिन इससे पहले हमने डिग्री में पढ़ा था कि अगर आप लोगों के पास ये कंप्लीट सर्कल आप लोगों के पास अगर चेक करें, ये आप लोगों के पास यहाँ पे ये 90 डिग्री आ रहा था, मींस इसको हमने 90 डिग्री, फिर ये आप लोगों के पास 180 डिग्री, ये 270 डिग्री, और इस कंप्लीट सर्कल को अगर आप मेजर कर रहे हैं डिग्री में तो ये कंप्लीट सर्कल आप लोगों के पास आ रहा था 360 डिग्री, ठीक है। सो डिग्री में आप लोगों के पास 360 आ रहे, जबकि radian में आप लोगों के पास 2 पाई आ रहे, ठीक है। सो दिस मीन्स कि आप लोगों के पास 2 pi radian is equal to 60 degree, 360 degree, ठीक है। ये आप लोगों के पास डिग्री में आ रहे, जबकि ये आप लोगों के पास radian में आ रहे कंप्लीट सर्कल के लिए, ठीक है। सो अच्छा, यहाँ से अब हम यूँ कर सकते हैं कि मुझे इसको dividing both the side by 2, so इसको अगर आप 2 पे डिवाइड करोगे तो ये 2 2 कैंसिल हो रहा है, सो मीन्स पाई radian आप लोगों के पास आ जाएगा, pi radian is equal to 360 को अगर आप 2 पे डिवाइड करोगे so this will be equal to 180 degree, ठीक है। सो ये आप लोगों के पास एक रिलेशनशिप आ रहा है डिग्री और radian के। चलो इसको मैं हाईलाइट कर देता हूँ। ये आप लोगों के पास एक complete relationship between the radian and degree आ रहा है, ठीक है।
सो, यहाँ से आप मज़ीद डिग्री और radians आप कन्वर्ट कर सकते हैं। मसलन लेट्स से मैं 90 डिग्री मालूम करना चाहता हूँ कि 90 डिग्री radians में किसके बराबर होगा। सो, इसको भी आप 2 पे डिवाइड करें तो ये 90 हो जाएगा, 90 डिग्री, और इसको भी आप 2 पे डिवाइड करें, सो 90 degree is equal to pi divided by 2 radian, ठीक है। इसी तरह लेट्स से अगर आप इसको 60 डिग्री में लिखना चाहते हैं, 60 डिग्री इज इक्वल टू कितने मिनट, सो आप लोग इसको 3 पे डिवाइड करें, ठीक है, 3 पे डिवाइड करें तो आप लोगों के पास ये, अ, 60 डिग्री आ जाएगा और means that will be equal to pi divided by 3 radian, ठीक है। अच्छा, इसको हम इस तरह भी कर सकते हैं कि लेट्स से आप लोगों को ये गिवन है कि 180 डिग्री, हमें ये जनरल हमने रिलेशनशिप मालूम कर दिया कि that is equal to pi radian, ठीक है। अब अगर मुझे एक डिग्री चाहिए तो मींस इसको आप 180 पे डिवाइड करें और इसको भी आप 180 पे डिवाइड करें। So this means 1 degree is equal to pi divided by 180 radian, ठीक है। सो ये आप लोगों के पास एक और रिलेशन आ रहा है कि pi 1 degree is equal to pi divided by 180 radian, ठीक है। इसी तरह अगर लेट्स से मैं कहता हूँ कि pi radian is equal to 180 degree, जो हमारा मेन रिलेशन आ रहा है, ठीक है। इस साइड को भी मैं पाई से डिवाइड कर रहा हूँ और इस साइड को मैं पाई से डिवाइड कर रहा हूँ। सो पाई और पाई यहाँ पे कैंसिल हो रही है, means 1 radian is equal to pi, sorry 180 degree divided by pi, ठीक है। सो ये आप लोगों के पास पाई, ये आप लोगों के पास फिर डिग्री में आएगा, ठीक है। सो ये आप लोगों के पास एक और रिलेशन बन रहा है, ठीक है। बस दो फार्मूलेज आ रहे हैं, ठीक है।
तो नेक्स्ट हमारे Exercise 7.4 Question No 3। इससे पहले हम Question No 1 और Question No 2 कर चुके हैं, ठीक है। Question No 3 में कह रहे हैं कि convert the following radian measurement of the angles into a measure of degrees, ठीक है। सो फर्स्ट पार्ट आप लोगों को गिवन है 2 radians. सो हमने अभी पढ़ा है, एक रिलेशन हमने पढ़ा है कि पाई radians, ठीक है, pi radian is equal to what, वो हमने पढ़ा कि दैट इज 180 डिग्री, ठीक है। सो हमने डिग्री की तरफ कन्वर्ट करना है, ठीक है। सो क्या करेंगे, dividing both the side by pi, ठीक है। इसको भी पाई से डिवाइड कर रहा हूँ, इसको भी पाई से डिवाइड कर रहा हूँ। सो दिस मीन्स ये पाई और ये पाई आपस में कैंसिल हो रहा है। So means 1 radian is equal to what, 1 radian आप लोगों के पास आ रहे pi, sorry 180 degree divided by pi, 180 degree divided by pi. So हमें 2 radians चाहिए, ठीक है। So means 2 radian, 2 radian, radian की जगह मैं क्या पुट कर रहा हूँ, 180 degree multiply by pi. So यहाँ से आप लोगों के पास आ जाएगा, मीन्स अगर आप 2 मल्टीप्लाई बाय 180 करोगे so you will get 360 degree, 360 degree divided by pi. अब अगर आप पाई की कीमत यहाँ चूँकि आप उसमें मालूम करवा रहे हैं तो वो आप लोग लिख सकते हैं three point, sorry, one, three point one four one five nine, ठीक है। या इसको चलो मैं डायरेक्ट, अ, इस तरह भी लिख रहा, लिख सकता हूँ कि 360 degree is equal to pi means 22 divided by 7 भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। या इसको आप इस तरह भी लिख सकते हैं कि 360 डिग्री मल्टीप्लाई फॉर्म में, ठीक है। ये डिवीजन फॉर्म में था तो ऊपर शिफ्ट होने पे इसका रिसिप्रोकल ले रहा हूँ। सो 7 डिवाइडेड बाय 22। अब इसको आप 2 से कैंसिल कर सकते हैं, 11 टू ज़ार 22 और इसको आप 180 डिग्री, ठीक है। सो 180 मल्टीप्लाई बाय 7, सो यहाँ से आप लोगों के पास रिजल्ट आएगा सेवन जीरो ज़ार सेवन, सेवन एट ज़ार fifty six, five carry, seven one ज़ार seven, seven plus five that is twelve. So twelve sixty divided by eleven, ये डिग्री में रिजल्ट आप लोगों का आएगा। इसको आप 11 से डिवाइड करें सो मीन्स आप लोगों के पास 2 radians आप लोगों के पास क्या हो जाएगा, टू आर ए डी, इसको मैं radians को आर ए डी से लिख रहा हूँ, इज इक्वल टू, तो अगर आप, अ, 12160 डिवाइडेड बाई 11 करोगे तो इससे रिजल्ट आप लोगों के पास आएगा one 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 four point five five degree, ठीक है। सो ये आप लोगों के पास रिजल्ट डिग्री से आएगा, means 2 radian is equal to 114.55 degree. अच्छा, पार्ट 2 की तरफ आ रहे हैं। पार्ट 2 में कह रहे हैं कि five, five five divided by 3 radian, इसको आप डिग्री में कन्वर्ट करें, ठीक है। हमने रिलेशन अभी पढ़ा है कि pi radian is equal to 180 degree, ठीक है, 180 डिग्री। सो हम डिग्री में कन्वर्ट कर रहे हैं, so dividing both the side by pi, ठीक है। इसको भी पाई से डिवाइड कर रहा हूँ, इसको भी पाई से डिवाइड कर रहा हूँ। So means 1 radian
One radian is equal to five one eighty degree divided by pi, ठीक है। सो आप इसमें वैल्यूज पुट करें, means five five pi divided by three multiply by one eighty degree divided by pi. So pi pi के साथ आप कैंसिल करवा सकते हैं, ठीक है। सो यहाँ से आप लोगों के पास आ जाएगा थ्री सिक्स आर एटीन और ये zero mean sixty degree. So five multiply by sixty degree, ठीक है। सो अगर आप इसको मल्टीप्लाई करोगे तो मीन्स फाइव सिक्स आर थर्टी और आप लोगों के पास ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। सो इससे रिजल्ट आप लोगों के पास थ्री हंड्रेड डिग्री आ रहे हैं। इसी तरह थर्ड पार्ट में कह रहे हैं कि पाई बाई सिक्स radians, ठीक है। अब अगेन मैं radians की जगह क्या लिख रहा हूँ, one eighty degree divided by pi, ठीक है। ये हम बाकी क्वेश्चन में भी इसी तरह कर चुके हैं, ठीक है। सो आप पाई पाई से के साथ कैंसिल होगा, so means this will be equal to six three are eighteen, so means आप लोगों के पास यहाँ से क्या जाएगा थर्टी डिग्री, ठीक है। फोर में कह रहा है कि minus three pi minus three pi divided by four radian. So radian के जगह मैं क्या लिख रहा हूँ, दैट इज़ वन एटी डिग्री, ठीक है। उसी तरह आप लोग पहले कन्वर्ट करें, one eighty degree divided by pi, so pi pi के साथ कैंसिल होगा, सो दिस मीन्स आप अगर आप इसको डिवाइड करो फोर फोर ज़ार सिक्सटीन और आप लोगों के पास टू रह जाएगा, two remainder two twenty, twenty means five four ज़ार twenty, so means forty five minus three multiply by forty five degree. So यहाँ से आप लोगों के पास रिजल्ट आ जाएगा minus five three ज़ार fifteen, one carry, three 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 four ज़ार twelve, twelve plus one thirteen, so minus one thirty five degree आप लोगों के पास रिजल्ट आ रहा है। अच्छा, इसको हम एज अ अच्छा इसको हम एज अ क्वेश्चन कंसिडर कर रहे हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में आप लोगों ने पूरा मेथड यूज़ करना होगा कि two pi radian is equal to one eighty degree, उसको पाई पे डिवाइड करें, ठीक है। So one eighty divided by pi आ जाएगा। लेकिन अगर ये आप लोगों के पास क्वेश्चन का पार्ट हो या ऑब्जेक्टिव टाइप हो तो वहाँ पे आप लोगों ने डायरेक्ट मेथड आप लोगों के पास ये आएगा कि जहाँ पे आप लोगों को पाई नज़र आ रहे उसको रिप्लेस करो वन एटी डिग्री से, मींस माइनस थ्री बाई फोर और पाई की जगह मैं क्या लिख रहा हूँ वन एटी डिग्री, ठीक है। डायरेक्ट आप इस तरह कर सकते हैं, बजाय ये कि आप पाई पाई कैंसिल करो। सो पाई को जस्ट रिप्लेस करो वन एटी डिग्री से और यहाँ से आप लोगों के पास रिजल्ट उसी तरह आएगा। डायरेक्ट यहाँ से four forty five degree, forty five multiply by this, so ये आप लोगों के पास माइनस थ्री।
135 डिग्री आएगा, ठीक है। सो कहने का मतलब ये है कि जब आप इसको एज ए पार्ट या ऑब्जेक्टिव टाइप में यूज़ करो तो जस्ट पाई को रिप्लेस करो 180 डिग्री से। इस तरह बाकी क्वेश्चन में भी आप कर सकते हैं, ठीक है। मसलन ये आप लोगों के पास है पाई डिवाइडेड बाई 6, सो आप पाई को रिप्लेस करो किससे, 180 डिग्री डिवाइडेड बाई 6, सो ये आप लोगों के पास आ जाएगा मीन्स 30 डिग्री, ठीक है। सो डायरेक्ट आप इस तरह भी कर सकते हैं, बशर्त ये कि आप लोगों के पास ये पूरा क्वेश्चन ना हो, ठीक है। अच्छा, Question No 4 में कह रहा है कि convert the following angles in the term of radian, ठीक है। हमें डिग्री में गिवन है और हमसे कहा जा रहा है कि इसको radians में कन्वर्ट करो। सो जिस तरह हमने पढ़ा था कि, सर हमने पढ़ा था कि पाई radian is equal to 180 degree, ठीक है। अब हमने डिग्री से radians में कन्वर्ट करना है, ठीक है, डिग्री से radians में। तो आप लोग क्या करो, इसको भी 180 पे डिवाइड करो, ठीक है, और राइट साइड को भी 180 पे डिवाइड करो। सो मींस ये 180 180 के साथ कैंसिल हो जाएगा, means 1 degree is equal to pi by 180 radian, ठीक है, ये radians में कन्वर्ट हो जाएगा। सो, अब जो गिवन डेटा है वो आप लोगों को गिवन है 45 डिग्री, 45 डिग्री, ठीक है। सो इसको हम कन्वर्ट करवाना चाहते हैं किस में, radians में। सो मीन्स 45 मल्टीप्लाई बाय पाई 180 और ये होल क्या हो जाएगा, radians हो जाएगा, ठीक है। इसको मैं आर ए डी से डिनोट कर देता हूँ। सो 45 आप डिवाइड करें, सो मीन्स 9 से करवा रहा हूँ, 9 फाइव ज़ार फोर्टी फाइव और नाइन टू ज़ार एटीन और ज़ीरो, अगेन ये 5 पे हो रहा है, ठीक है, फाइव वन ज़ार फाइव और फाइव फोर ज़ार twenty, so means 45 degree आप लोगों के पास 45 डिग्री हो जाएगा, that will be equal to 5 divided by 4 radian, ठीक है। सो ये आप लोगों ने 45 डिग्री को radians में कन्वर्ट कर दिया। इस तरह सेकंड पार्ट में कह रहा है कि 120 डिग्री, ठीक है। सो 120 डिग्री को मैं radians में कन्वर्ट कर रहा हूँ, तो radians में कन्वर्ट करने के लिए आप लोग क्या करो, पाई डिवाइडेड बाय 180 से आप लोग मल्टीप्लाई करो, so you will get radian, ठीक है। फिर ये डिग्री ख़त्म हो जाएगा, that will become what, radian. So means आप लोगों के पास ये 0 0 के साथ 6 के साथ कैंसिल कर रहा हूँ, सिक्स टू ज़ार ट्वेल्व और सिक्स थ्री ज़ार एटीन, सो मीन्स 120 डिग्री आप लोगों ने कन्वर्ट कर दिया radians में, और वो आ रहा है 2 पाई डिवाइडेड बाय 3 radian,
ठीक है, ये आर radians पार्ट आप लोगों को गिवन है, that is minus two ten degree, ठीक है। So minus two ten degree, so degree को मैं radian में कन्वर्ट कर रहा हूँ, so that is pi divided by one eighty, ये अब radian में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। सो ज़ीरो ज़ीरो के साथ अब इसको नाइन से करते हैं, थ्री से, सो सेवन सेवन थ्री ज़ार ट्वेंटी वन और six three ज़ार eighteen, so the result is minus seven pi divided by six radian. So last part आप लोगों को degree minute second form में गिवन है, ठीक है। सो फर्स्ट इसको हमने डिग्री में कन्वर्ट करना होगा, जिस तरह हमने लास्ट Question No 2 में किया था, ठीक है। सो मींस सिक्सटी डिग्री, तो ये तो इसी तरह रहेगा, प्लस लेट से चलो आप इसको पहले इस फॉर्म में लिख लें, thirty five minutes plus forty eight seconds. अब इसको भी हमने डिग्री में कन्वर्ट करना है और इसको भी कन्वर्ट करना है। सो ये आप लोगों के पास कम यूनिट से आप ज़्यादा यूनिट की तरफ जा रहे हैं तो रिजल्ट आप लोगों का क्या होगा, कम होगा। सो कम मीन्स आप इसको डिवाइड करें। सो इसको मैं पहले सिक्सटी पे डिवाइड कर देता हूँ, ठीक है। इसको मैंने सिक्सटी पे डिवाइड कर दिया तो ये कन्वर्ट हो गया किसमें, डिग्री में। इसी तरह इसको भी कन्वर्ट करते हैं, सो फोर्टी एट डिवाइडेड बाई सिक्सटी, तो ये मिनट्स में कन्वर्ट हो जाएगा, चूँकि ऑलरेडी ये सेकंड है तो आप लोग इसको मज़ीद सिक्सटी से मल्टीप्लाई करो तो ये आप लोगों के पास डिग्री में कन्वर्ट हो जाएगा। सो यूजिंग कैलकुलेटर, इसको कैलकुलेटर के थ्रू आप लोग क्या करो, डिवाइड करो, मीन सिक्सटी डिग्री ये तो अपनी जगह आ रहे, प्लस चलो इसको डिवाइड करवा रहा हूँ, thirty five divided by sixty, so result आप लोगों के पास आ रहा है पॉइंट एट फाइव थ्री थ्री, ठीक है। So that is zero point five eight three three plus अब forty eight divided by six six are thirty six means three six zero पे इसको डिवाइड करें, so means forty eight divided by three six double zero, so result आप लोगों के पास आ रहा है वन पॉइंट थ्री थ्री थ्री, ठीक है। सो इसको मैं लिख रहा हूँ zero point zero one three three.
ठीक है। सो इससे आप लोगों के पास रिजल्ट आ जाएगा that is sixty point three plus three that is six, three plus three six आ रहा है, और eight plus one that is nine, और फाइव प्लस ज़ीरो इज़ फाइव, ठीक है। सो ये आप लोगों के पास किस में आ रहे हैं, डिग्री में आ रहे हैं। अब इसको हमने कन्वर्ट करते हैं radian में, सो मीन्स इसको आप क्या करो, मल्टीप्लाई करें five nine six six multiply by one, sorry five divided by one eighty degree, ठीक है, ठीक है। सो यहाँ से अगर आप लोग चेक करें होल नंबर नहीं आ रहे, ठीक है, जिस तरह बाकी क्वेश्चन में आप लोग के पास होल नंबर आ रहा, आ रहा था तो इसको हम पाई में लिखा करते थे, ठीक है। अब यहाँ पे हमने पाई की कीमत पुट करना है, सो मीन्स sixty point five nine six six, so pi की जगह में ट्वेंटी टू ओवर सेवन, ठीक है, और ये होल डिवाइडेड बाई है तो आप इसको वन बाई, ठीक है, वन डिवाइडेड बाई एटी कर दे, वन एटी, ठीक है। सो यूजिंग कैलकुलेटर, अब इसको मैं ट्वेंटी टू से मल्टीप्लाई करूंगा सिक्सटी पॉइंट फाइव और divided by seven multiply by one eighty. So using scientific calculator, so sixty point five nine six six multiply by twenty two, ठीक है। सो इससे रिजल्ट ये आ रहा है डिवाइडेड बाय, अब इसको मैं seven multiply by one eighty, so result आप लोगों के पास आ रहा है one point zero five eight, zero five eight zero radian, ठीक है। सो ये था आप लोगों का Exercise 7.1। आज के लिए इतना ही काफ़ी, इंशाल्लाह नेक्स्ट हम Exercise 7.2 शुरू करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।